आपके परसन के साथ ब्रेक अप हुआ है लेकिन ब्रेक अप होने के बावजूद भी आपका परसन आपके लिए फील करता है कही न कहीं I can sense कि आपका connection काफी strong है क्योंकि अभी भी काफी चीजें आपके दिलों में पनप रही है I get a vibe कि आपका परसन आपके बारे में सोचता रहता है कही न कहीं वो ये भी सोचते हैं कि आप भी उनके बारे में सोचते होंगे बहले ही आप एक दूसरे से दूर हैं लेकिन दोनों के दिलों में एक दूसरे के लिए बेहत प्यार है I can feel कि आपके परसन ने आपको कभी अपनी सची फीलिंग्स एक्सप्रेस नहीं करी या तो वो उस कंडिशन में नहीं थे कि आपको बता पाएं या उनके घर में काफी प्रॉब्लम्स चल रही थी जिनकी वज़ा से वो काफी स्ट्रेस थे और आपको बता नहीं पाएं All in all, इस कनेक्शन को आपके परसन ने कभी clarity नहीं दी हमेशा असमंजस में रखा I can also see कि आपके परसन के साथ past में कुछ खलत हुआ है जिसकी वज़ा से उनके मन में डर बैट गया है उनको ये सब चीज़े handle करने से डर लगता है उस सोचते हैं कि उनसे कोई भी connection अच्छे से नहीं निभाया जाएगा क्योंकि उनके मन में trust issues है आपका परसन असानी से किसी पर भी trust नहीं कर बाता ये भी कारण हो सकता है कि उन्होंने अपनी भाबनाएं आपको व्यक्त इसले ही नहीं की कि कहीं आप उन्हें समझो न या आप उनका मन न दुखा दो लेकिन सचाई तो कुछ और ही थी आपने उनको बेहत समझा लेकिन वो ही इतने confused थे कि समझ नहीं पाए और रिष्टा यूँ ही तूड़ दया I feel कि आपको उपने connection के patterns को देखना चाहिए आपको सोचना चाहिए कि कौन से चीज है जो सबी connections से उभर कर आ रही है कौन से चीज है जो problems खड़ी कर रही है या problem खड़ी होने के कारण बन रही है और आपको ये भी पता लगाना चाहिए कि कौन से चीज है जिससे आपको सबसे ज़ादा दुख पहुचा और कौन से चीज है जो अंदर ही अंदर दबी होई है जिसको heal करने के आपको जरूरत है क्योंकि कहीं न कहीं आप भी डड़ते हो अपनी तरफ से पूरी तरह से commitment देने के लिए इट आपका person emotionally disturbed है उनको life में stability की need है उनकी सोच एक जगा टिकतर नहीं रहती कभी-कभी उनको लगता है कि वो आपसे दुबारा बात करने को तैयार है और कभी-कभी उनको लगता है कि वो नहीं कर सकते I guess उनको भी time चाहिए ताकि वो चीजों को अच्छे से समझ पाए और आगे steps उठा पाए But I believe कि आपके बीच में सब कुछ पहले जैसा ही हो जाएगा क्योंकि वो आपको लेकर कफी deep feelings रखते हैं वो आपके बारे में काफी सोचते हैं और चाहते हैं कि आप जहां भी रहें खुश रहें I also get a vibe कि आपकी life में जल्द खुशियां आने वाली है I can sense कि आपका भी एक बहुत खुबसूरत परिवार होगा आपके person के साथ कहीं न कहीं ऐसा प्रतीत होता है कि आप दोनों जल्द दूसरे से मिलेंगे और शादी करेंगे आप एक नए इंसान के रूप में उभर कर आएंगे अभी आप जितना भी हताश और परिशान है वो सब दूर हो जाएगा क्योंकि आपने इस connection में अपना 100% दिया है आपने हमेशा चाहा कि ये connection हमेशा ही बना रहे इसमें कोई अर्चन ना आए आपका भी एक सुखभरा परिवार हो I also feel कि कोई divine energy है जो आपको protect कर रही है अगर आप बीच में परिशान होते भी हो तो कोई ऐसी ताकत या कहलो भगवान की कृपा जो आपको पूरी तरह से टोटने से बचा लेती है और यकीन मानिये भगवान ने आपके लिए बहुत अच्छा सोचा हुआ है I believe कि अभी आपको strong होने की जुरुरत है और आपको अपनी साइड से बिल्कुल नहीं जाना चाहिए क्योंकि इस connection के टोटने में आपकी कोई गलती नहीं थी आपको थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा अपने person का क्योंकि आपका person खोद आएगा आपसे माफी मांगने आपको मनाने कहिना गहीं वो बेहत शर्मिंदा है अपनी हरकतों को लेकर इसलिए उन्होंने मन बना लिया है कि आपके पास आजाएं और माफी मांगी जाए आपको connection पूरी तरह से खतम नहीं हुआ है या तो अपना real self होकर बात नहीं कर रहे हैं उनसे या वो नहीं कर रहे है कहीं नगहीं आप दोनों अंदर से एक दूसरे के लिए काफी कुछ फील करते हैं लेकिन बाहर से दिखाते नहीं हैं जो एक problem है अगर आप वाक्य में जाते हैं कि आपको connection पहले जैसा हो जाए तो आपको सबर रखना पड़ेगा इंतजार करना होगा सही वक्त का क्योंकि कभी कभी रिष्टे अच्छे होते हैं लेकिन वक्त खराब होता है इस strongly feel की future में आप दोनों के साथ कुछ बहुत बड़ा और बहुत अच्छा होने वाला है I can also sense कि आपके person के मन में नगरात्मक विचार भरे पड़े हैं उनको ऐसा लगता है कि वो जिन्दगी में कभी कामयाब नहीं हो पाएंगे वो रिष्टे अच्छे नहीं बना पाएंगे वो आपको नहीं मना पाएंगे और जादातर बाते उन्होंने अपने आपको दुख बरी बताई हैं कुछ यूँ भी प्रतित होता है कि आप उन्हें दुख में उनके साथ जादा खड़े रहे हो और वो नहीं रहे I can feel कि वो आपके साथ आपके मुश्किल दौर में खड़े रहना चाते थे लेकिन उनकी खुद की परिशानिया इतनी जादा थी कि वो आपको सपोर्ट नहीं कर पाए या यूँ कह लीजिए कि उनके खुद के विचारों ने उनको इसकदर खेर लिया कि वो कुछ और सोची नहीं पाए सोची नहीं पाए कि आपको भी उनका वक्त चाहिए उनका प्यार चाहिए जो वो नहीं दे भा रहे मैं कार्ट को प्लारिफाय करता हूँ तब तक आप प्रॉपर एनरजी एक्सचेंज के लिए से रीडिंग को लाइक कर दे और प्रॉपर रीडिंग के आप मुझे उपर दिख रहे वाटसाप नंबर पर प्रॉपर प्रॉच कर सकते हैं डीब डाउन आपको पर्सेंग ये रिलाइस करता है कि आप हमेशा उनके साथ खड़े रहे आपने हमेशा उनको सहारा दिया उनको समझा जो को नहीं समझ पाए और इस बात का उन्हें बेहत दुख है आपके वाइब कि आपके पर्सेंग की मेंटल कंडिशन काफी खराब हो चुकी है लेकिन उनको कोई असर होता हुआ नहीं दिखता और इस दौरान वो आपको बेहत याद करते थे कि काश आप उनके साथ होते हैं वो आपके साथ एक सुकून भरी मुलाकात की आशा रखते हैं और सोचते हैं कि उनको ही चीज़े ठीक करनी होंगी अगर वो सुकून भरी मुलाकात चाहते हैं तो I also feel कि आपके friends भी आप दोनों को मिलाने की सोचते रहते हैं वो आप दूनों से छुपकर कुछ प्लान कर रहे हैं, जिससे आप दूनों अचानक मिल जाएं और आपके बीच में सोला हो जाएं। ऐसा भी हो सबता है कि उन्होंने कुछ ऐसा सोचा हो जिससे आप दूनों ही जगाचौन्थ हो जाएं। I see कि आप इस कनेक्शन की वज़ा से अपने करियर पर अच्छे से फोकस नहीं कर पा रहें। आपके बहुत सपने थे लेकिन इस कनेक्शन से दुख मिलने के बाद वो भी कहीं ओजल हो गए हैं। कि आप काफी इंटेलिजेंट हैं और आप अपनी जिन्दगी में काफी दूर तक जाएंगे। और एक बार फिर मेरा यकीन मानिए कि आपके करियर के लिए भी आने वला वक्त बेहत हसीन रहेगा, आप जिन्दगी की उच्छी-उची मारतों को जल्द छोवेंगे। Deep down आपका person भी यही जाता है कि आप अपने सबने बोरे करें, आप अपनी जिन्दगी में काफी आगे बड़ें ताकि उनको आपके उपर गर्व महसूस हो सके और असीन खुशी मिल सकें। I guess कि आपके connection में financial problems भी बहुत थी, जिसका आप दोनों के उपर काफी बोश था। आप दोनों ही इस चीज़ को लेकर काफी परिशान रहते थे कि future में कैसा चलेगा। यह future साथ पिताना है तो financially secure होना बेहत ज़रूरी है जो आप दोनों में से कोई एक कही नहीं नहीं था। बटाने वाले time आप दोनों के लिए बहत खास होगा, आप दोनों की ही काफी तरक्की होगी और यह financial problems का बोज सर से उतर जाएगा। और तब चीज़े असान होगी, जैसे अगर आप future का भी सोचोगे तो यह चीज़ बाधा बनके नहीं उत्पन होगी। I strongly feel कि अभी आपको नहीं लगता कि फिलाल कुछ सुधार आपकी connection में हो सकता है, आपको time चाहिए, लेकिन जब तक आप अपने उपर काम नहीं करेंगे, खुद को ही नहीं समझेंगे, यह नहीं जानेंगे कि आपको भी क्या चाहिए, क्या नहीं, तब तक जिन्दगी में आप आगे नहीं बढ़ सकते हैं, आप और आपका person आने वाले time में ज़रूर एक होंगे, लेकिन फिलाल आप दोनों के बास time है खुद को देने का, खुद को improve करने का, जो आगे जाके connection के रंग में भी उभर कर आएगा,